नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। Bochaha Vidhansabha उपचुनाव को लेकर बिहार की सियासत काफी तेज है। नामांकन की जो आखिरी तारीख है वो 24 मार्च है। उससे पहले सभी पार्टियां अपने उम्मीदवारों का नाम ऐलान करेंगे। भाजपा ने कर भी दिया है। भाजपा के तरफ से बेबी कुमारी चुनाव लड़ेंगी, लेकिन राजद के तरफ से कौन उम्मीदवार बनाया जाएगा इसको लेकर लगातार खबरें चल रही है, कई नाम भी सामने आ रही है। लेकिन इस बीच Ramai Ram, जो कि Bochaha Vidhansabha से राजद के तरफ से चुनाव लड़ते रहे हैं, बिहार सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं और राजद के काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं, तो Ramai Ram आज नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav से मुलाकात करने के लिए पटना पहुंचे हैं। राबड़ी देवी के आवास पर Ramai Ram अपनी बेटी के साथ वहां पर पहुंचे हुए हैं और Bochaha Vidhansabha सीट को लेकर दावेदारी पेश कर रहे हैं। देखिए क्या कुछ Ramai Ram और उनकी बेटी कह रही हैं।
पक्की नहीं तो कच्ची किस्मत का।
देखिए, चुनाव का ऐलान हो चुका है, सामने में बेबी देवी को प्रत्याशी बनाया गया है बीजेपी की ओर से।
वो हर पार्टी अपना प्रत्याशी बनाइए, उसके लिए चिंता के विषय क्या होता है?
तैयार है अखाड़े में कूदने के लिए इस बार भी?
तैयार नहीं है तो फिर आए क्यों हैं?
आप तो इस बार अपनी बेटी को लड़ाना चाह रहे हैं।
हम कह रहे हैं ना कि बेटी को लड़ाने के लिए लड़ाना चाह रहे हैं।
लालू प्रसाद से इस मुद्दे पर पहले बात हुई थी,
हम पाँच सब लोग से हुई है।
क्या Tejashwi Yadav से उम्मीद है कि हाँ मतलब ये पार्टी आपको अब इस बार मौका देने जा रही है?
हमको पूरा उम्मीद है कि मौका देंगे।
देखिए, Gita Devi हैं, उनकी बेटी हैं, तैयार हैं पूरी तरीके से अखाड़े में।
हाँ, पूरी पूरी तरह तैयार है।
बोचहा की जनता से आशीर्वाद ले लिया है, क्या कहेंगे जनता को कि इस बार क्यों वोट दें, क्या मुद्दा होगा?
हाँ, आशीर्वाद ले लिए। महंगाई मुद्दा होगा, बेरोजगारी मुद्दा होगा, पलायन मुद्दा होगा, महिला सुरक्षा मुद्दा होगा, बच्चों का शिक्षा मुद्दा होगा।
नहीं, बेबी देवी तो वहाँ क्षेत्र में कर रही है कि जनता ने अब चुन लिया बेबी देवी को ही अपना नेता।
उसको क्या तो उस पर कहा चुनाव नहीं लड़ी थी, उसमें तो उनके जमानत जब्त हो जाता।
इस बार भी दावा कर रहे हैं कि टिकट आपको मिलता है तो तय है आपकी जीत।
फिर अब निश्चित है
हाँ?
हाँ जी,
इसमें कोई शक
जीत तय है।
निश्चित है।
क्या Tejashwi Yadav से मुलाकात करने आए हैं?
मुलाकात करने आए।
तो आपने देखा कि Ramai Ram कॉन्फिडेंस में है और कह रहे हैं कि उन्हें टिकट मिलने जा रहा है। इस बार उनकी बेटी चुनावी मैदान में उतरेंगी, इसको लेकर काफ़ी दिनों से वो मेहनत भी कर रही हैं और उनका कहना है कि बिहार सरकार से जो जनता है काफ़ी नाराज़ है। बेरोजगारी के मुद्दे, महंगाई के मुद्दे को लेकर वो जनता के बीच जाएंगी और उनका चुनाव जीतना लगभग तय है। तो कहीं ना कहीं जो Ramai Ram की बेटी हैं वो काफ़ी कॉन्फिडेंस में नज़र आ रही। तो अब देखना होगा कि राजद के तरफ से आखिर कब तक प्रत्याशी का जो नाम है वो ऐलान किया जाएगा, क्योंकि समय काफ़ी नहीं है। 24 तारीख ही जो आखिरी डेट है, उससे पहले राजद को यह फाइनल करना पड़ेगा कि आखिर बोचहा से कौन चुनाव लड़ेगा। तो अब इंतज़ार है कि राजद की तरफ से कौन बोचहा विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनता है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। और बोचहा विधानसभा उपचुनाव को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लें। धन्यवाद।